गाइस, आप सभी का हमारे YouTube channel में एक बार फिर स्वागत है। गाइस, आज की जो वीडियो हमारी वो है Prismatic compass का temporary Adjustment कैसे किया जाता है। तो गाइस, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आज बताएंगे कि जो Prismatic compass का जो temporary Adjustment है वो कैसे किया जाता है और उसके temporary Adjustment करने में कितनी प्रोसेस हैं। तो गाइस, चलिए चलते हैं और आज सीखते हैं temporary Adjustment. तो देखिए गाइस, हमारा जो ये Prismatic compass है, इस Prismatic compass का temporary Adjustment करना है। तो सबसे पहले हम इस वीडियो में बता दें आपको कि Prismatic compass को जो कंपास होता है वो उसे Prismatic compass क्यों कहा जाता है। तो गाइस देखिए, हमारे पास ये कंपास है। इस कंपास में एक तरफ तो हमारे पास ये ऑब्जेक्टिव वैन होती है और दूसरे में ये जो होता है यहाँ पर आई वेन की जगह प्रिज्म लगा रहता है। ठीक है गाइस, प्रिज्म कंपास में प्रिज्म लगा रहता है, इसीलिए इसको Prismatic compass भी कहा जाता है। ठीक है गाइस, अगर आपसे कोई पूछता है कि Prismatic compass क्या होता है, तो ऐसा कंपास जिसमें प्रिज्म लगा हो और उसे Prismatic compass कहते हैं। तो अब हम बात करते हैं इसका temporary Adjustment कैसे किया जाता है। तो देखिए गाइस, जो हमारे पास Prismatic compass है, इसका temporary Adjustment करना बहुत ही सिंपल है। इसके temporary Adjustment करने के लिए तीन प्रोसेस हैं। पहली जो होगी सेंटरिंग, दूसरी लेबलिंग और तीसरी जो होगी वो होगी हमारे पास फोकसिंग ऑफ प्रिज्म, कि प्रिज्म को फोकस करना। ठीक है गाइस, temporary Adjustment में तीन प्रोसेस होंगी, पहली सेंटरिंग, दूसरी लेबलिंग और तीसरी फोकसिंग ऑफ प्रिज्म, कि जो प्रिज्म है इसको कैसे आपको फोकसिंग करना है। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं सेंटरिंग। देखिए गाइस, जो पहली प्रोसेस है सेंटरिंग की, वो कैसे करोगे। सपोज that कि आपके पास ये ट्राइपॉड है, इसके ट्राइपॉड के ऊपर आपने ये Prismatic compass लगा दिया है। अब जहां आपको जिस स्टेशन पे आपको रखना है, जैसे सपोज that हमारे पास कोई ए स्टेशन है और उस ए स्टेशन पे हमने अपना जो Prismatic compass है वो Prismatic compass रखना है, तो हम क्या करेंगे कि इसमें कोई गिट्टी ले लेंगे, जैसे सपोज that हम गिट्टी, तो उस गिट्टी को जैसे मान लीजिए ये कोई कंकड़ी है या कोई गिट्टी, अब हम यहाँ से इसको गिरा के देखेंगे, बिल्कुल इसके सेंटर से यहाँ जो कंक्रीट है हमारे पास, यहाँ जो गिट्टी है उसको गिरा के देखेंगे नीचे की तरफ को, और हम देखेंगे कि जहाँ हमारा जो सेंटर था या जो स्टेशन हमने मानी थी, क्या वो कंकड़ी जो गिट्टी है वो उसकी जस्ट ऊपर गिर रही है, मतलब उसी के जस्ट ऊपर गिरनी चाहिए। और हम क्या करते हैं, इसकी सेंटरिंग करने के लिए प्लम बॉब का भी यूज़ कर लेते हैं। ठीक है गाइस, प्लम बॉब, जो कि प्लम बॉब में एक धागा लगा रहता है, उस धागे को हम इसके सेंटर से नीचे लटकाते हैं और जो हमारे पास स्टेशन है और जो प्लम बॉब की जो नोक होगी नीचे वाली, बिल्कुल उसके सेंटर में होनी चाहिए। तो ठीक है गाइस, इस तरह से हमारा क्या हो जाएगा, सेंटरिंग हो जाएगी। ठीक है, सेंटरिंग को समझ में आ गया आपको कि आप यहाँ से कोई कंकड़ी कंकरी या गिट्टी को डाल दोगे, बिल्कुल सेंटर पे गिरनी चाहिए और प्लम बॉब की सहायता से भी सेंटर कर सकते हो। अब बात आती है लेबलिंग की। तो गाइस देखिए लेबलिंग क्यों किया जाता है। देखिए लेबलिंग हम इसलिए करते हैं, जैसे मान लीजिए इसमें एक ग्रेजुएटेड रिंग होती है, Prismatic compass में एक ग्रेजुएटेड रिंग होती है और ये जो होता है ये बॉक्स होता है, तो बॉक्स के अंदर ही ग्रेजुएटेड रिंग है। तो लेवलिंग करना इसलिए आवश्यकता है क्योंकि ये जो ग्रेजुएटेड रिंग है कहीं हम जो हमारा ऊपर जैसे शीशा है, आइए हम दिखाएं इसमें। देखिए हम जो है लेवलिंग इसलिए करते हैं, जैसे मान लीजिए ये हमारी क्या है, ये ग्रेजुएटेड रिंग है। लेवलिंग अगर मान सपोज that कि अगर हमारा लेवलिंग नहीं होगा तो ये ग्रेजुएटेड रिंग जो होगी वो किसी हमारे बॉक्स या शीशे से टच हो सकती है, जिससे क्या होती है कि अगर हम इसको घुमाएंगे तो ये जो टच होगी तो जो रीडिंग आती है वो एक्यूरेट रीडिंग नहीं आ सकती। इसलिए हम क्या करते हैं, लेवलिंग करते हैं और लेवलिंग करते बिल्कुल ये जो है फ्री हो जाती है। जैसे जब आप बॉक्स को घुमाओगे, लेवल अगर सही होगा तो जो आपकी जो सुई है, जैसे जो हमारे पास जो ग्रेजुएटेड रिंग है वो एग्जैक्ट बिल्कुल एक पोजीशन में बनी रहेगी। तो इसलिए लेवलिंग करना जरूरी है। ठीक है गाइस, लेवलिंग से जो होगा, जो आपकी ग्रेजुएटेड रिंग है वो फ्री हो जाएगी और आपको इस जो कांच का जो शीशा है इससे टच नहीं होगी। ठीक है, अब हम बात करते हैं फोकसिंग ऑफ प्रिज्म की, जो प्रिज्म की फोकसिंग कैसे करोगे। तो देखिए ये प्रिज्म लगा हुआ है, इस प्रिज्म को इस तरह से देखिए, अगर आप जब भी प्रिज्म को ओपन करोगे या होगा तो इस तरह से प्रिज्म होगा। इसको आप क्या करोगे, ऐसे ऊपर उठाओगे। ठीक है गाइस, ऊपर उठ गया। अब इसको क्या करोगे, जी बिल्कुल नीचे ले आओगे। ठीक है गाइस, इस तरह से। अब क्या करोगे, अब हमारे पास ये ऑब्जेक्टिव बेन है, ऑब्जेक्टिव बेन में जो घोड़े का बाल लग रहा है। अब ये प्रिज्मेटिक हमारे पास प्रिज्म, ये प्रिज्म आ गया। अब हम प्रिज्म यहाँ से फोकसिंग करेंगे। कहाँ से करेंगे, ये जो हमारे पास ये जो है यहाँ जो प्रिज्म का ये आई वेन हो गया, ये ऑब्जेक्टिव when हो गया। अब इसमें से हम फोकसिंग करेंगे और देखिए जब आप इसमें से फोकसिंग करोगे तो इस जो ग्रेजुएटेड रिंग होती है Prismatic compass की, इस पर जो डिग्री जो रहते हैं, डिग्री नंबर जो रहते हैं वो उल्टे दिखाई देते हैं। जब आप प्रिज्म से देखोगे तो ये जो नंबर है बिल्कुल आपको सीधे और बड़े दिखाई देंगे। ठीक है, तो इस तरह से जो है हम प्रिज्म की सहायता से फोकसिंग ऑफ प्रिज्म कर लेंगे। यहाँ से आप देखोगे, यहाँ से इसमें एक यहाँ से लग रहा है ये फोकसिंग ऑफ प्रिज्म, यहाँ से आप ये चीज़ और इसमें एक जो लाइन आ रही है ये, और ये घोड़े का जो बाल है ये सेंटर में ये, और जो ऑब्जेक्ट, तीनों ही बिल्कुल एक डायरेक्शन में होनी चाहिए। इससे क्या होगा, फोकसिंग ऑफ प्रिज्म हो जाएगी। ठीक है गाइस, तो इस तरह से आपने आज इस वीडियो में सीखा कि जो Prismatic compass है इसका temporary Adjustment कैसे किया जाता है। तो temporary Adjustment हमने बिल्कुल ईजिली आपको बता दिया है कि अगर आप एक बार भी हमारी वीडियो देख लोगे तो आपको temporary Adjustment बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो आज इस वीडियो के साथ हम आपको एक बात और बताना चाह रहे हैं कि हमारी जो इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो हम बनाने वाले हैं वो भी प्रिज्मेटिक कंपास पे ही है, और फिर हम उसमें बताएंगे कि जो प्रिज्मेटिक कंपास है उसमें रीडिंग कैसे ली जाती है और किस तरह, और इसमें कौन कौन से पार्ट्स होते हैं, किस पार्ट्स को क्या कहा जाता है। तो आइए हम नेक्स्ट वीडियो में इसकी पूरी जानकारी देंगे प्रिज्मेटिक कंपास के बारे में। तो इस वीडियो को पसंद आई लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks.